नमस्कार, आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। इससे पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि JKSSB के द्वारा जो क्लास फोर्थ का रिजल्ट है उसे डिक्लेयर कर दिया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने अपना जब रिजल्ट स्कोर लिस्ट देखी है, स्कोर लिस्ट देखने के बाद उनके मन में बहुत सारी क्वेरीज आ गई हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आप अपनी स्कोर लिस्ट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे डिवीज़न कैडर वाइज हो, यूटी कैडर वाइज हो, डिस्ट्रिक्ट कैडर वाइज आप अपनी स्कोर लिस्ट को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। मैंने कुछ स्कोर लिस्ट जो है वो डाउनलोड की हैं। हम एक Complete Analysis करेंगे कि बहुत सारे जो कैंडिडेट हैं उनके मन में क्वेरीज हैं कि सभी कैंडिडेट के अगेंस्ट क्वालिफाइड लिखा है, तो अब कौन से कैंडिडेट हैं जो क्वालिफाइड हैं और कौन से ऐसे कैंडिडेट हैं जो क्वालिफाइड नहीं है, तो इसके ऊपर हम कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप अपनी स्कोर लिस्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, सिंपली आप इस वेबसाइट पे आ जाइए, JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है आपने। आने के बाद जैसे आप लेफ्ट साइड जाएंगे, लेफ्ट साइड पे बहुत सारे जहाँ पे जो लिंक होंगे वो ब्लिंक कर रहे होंगे, तो जहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा, जहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक लिंक मिल रहा है यहाँ पे, जहाँ पे लिखा हुआ है view tentative result list for class fourth post advertise wide advertisement notification number zero one of two thousand twenty. आपने इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, कई बार आपको कुछ एरर भी शो हो सकता है, लेकिन अब जो साइट है वो प्रॉपर फंक्शन कर रही है। तो आप जहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हमने इस पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद हमारे सामने जहाँ पे जो साइट है इसमें जो नेक्स्ट टैब है वो ओपन हो चुकी है। पहले उस लिंक पे क्लिक करने के बाद लिंक ओपन नहीं हो रहा था क्योंकि उस समय जो साइट थी वो बहुत ज़्यादा बिजी थी, उसमें बहुत सारा ट्रैफिक आ रहा था, लेकिन अब नॉर्मल हो चुकी है। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट टैब ओपन हो चुकी है। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं Jammu and Kashmir service selection board JKSSB, तो जहाँ पे score list for class fourth exam, तो जहाँ पे जो स्कोर लिस्ट है वो सबसे पहले नंबर पे यूटी स्कोर लिस्ट है, उसके बाद जम्मू डिवीज़न स्कोर लिस्ट है। जिस हिसाब से आपका मेरिट बना है उस हिसाब से आपको वहाँ सीक्वेंस में आपको जगह मिली होगी लिस्ट में। उसके बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं कश्मीर डिवीज़न जो है स्कोर लिस्ट है। इसके नीचे आप जैसे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप अपना रिजल्ट किस तरह से चेक करना चाहते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज स्कोर लिस्ट है, जहाँ पे अनंतनाग की भी लिस्ट है, Bandipora, Baramulla, Budgam, Doda, Ganderbal, Jammu score list, Kathua score list, Kishtwar, इसी तरह कुलगाम, कुपवाड़ा, पुंछ, पुलवामा। और इसके आगे नेक्स्ट जैसे आप जहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे, स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप जहाँ पे देख सकते हैं जो नेक्स्ट है रजौरी की स्कोर लिस्ट है, रामबन की है, रियासी की है, उसके बाद सांबा की है, शोपियां की है, श्रीनगर की है और उधमपुर की है। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, जो आपकी प्रेफरेंस रही होगी, आप उसकी स्कोर लिस्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि हर एक जो स्कोर लिस्ट है जैसे कि जम्मू की स्कोर लिस्ट की अगर हम बात करें, इसका जो साइज़ है वो 100 एमबी से ज़्यादा इसका साइज़ है, तो इन स्कोर लिस्ट को डाउनलोड होने में थोड़ा सा समय लग सकता है। मैंने कुछ स्कोर लिस्ट डाउनलोड कर ली हैं, हम अब उन स्कोर लिस्ट को देखेंगे। देखने के बाद पूरा आपको मैं बताऊंगा कि किस प्रकार आपने अपना रिजल्ट चेक करना है। रिजल्ट चेक करने के बाद
जहां पर आप देख सकते हैं आपके सामने tentative merit oblique result of class fourth post, जो कि डिस्ट्रिक्ट कैडर जम्मू की बात हम करेंगे। जहां पे आप देख सकते हैं सबसे टॉप पे यहाँ पे लिखा हुआ डिस्ट्रिक्ट कैडर जम्मू। तो आपको अपना रिजल्ट चेक करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, इस लिस्ट को डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आप सर्च कर सकते हैं, रोल नंबर वाइज आप सर्च कर सकते हैं। तो सबसे पहले सीरियल नंबर होगा, जहाँ पे आपका रोल नंबर होगा, जहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको जूम इन कर, करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। उसके बाद आपका जहाँ पे नेम होगा, जहाँ पे पेरेंटेज होगी, फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ मैंशन होगी, जहाँ पे डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट। अब जहाँ पे जब नोटिफिकेशन आया था उसमें बताया गया था कि जो डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट में अगर आप अपने डिस्ट्रिक्ट कैडर में अप्लाई करोगे, अगर आपका डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट वही रहेगी तो आपको टेन नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो जहाँ पे आप नेक्स्ट देखेंगे डोमिसाइल डिवीज़न, उसके बाद कैटेगरी ओपन मेरिट की कैटेगरी में है जहाँ पे, उसके बाद जहाँ पे फिजिकल हैंडीकैप्ड में पीडब्ल्यूडी नहीं है। इसी तरह जो चीज़ नहीं होगी वो जहाँ पे आप देख सकते हैं नो। उसके बाद अगर आपके जहाँ पे इस कैंडिडेट के अगर हम नंबर देखें, जहाँ पे रिटन टेस्ट इक्वेटेड स्कोर तो 87.51 है। Converted score as per weightage, तो स्कोर को कन्वर्ट करने के बाद आपका जो स्कोर बना वो 65.63 बना। अब उसके बाद जो एक्स्ट्रा मार्क्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो एडिशनल वेटेज होगी, जैसे कि no government employee in the family, तो उसके फाइव मार्क्स थे वो इनको मिल गए हैं। उसके बाद अगर कोई विडो डाइवोर्स्ड वुमेन होगा, judicially separated women and orphan girl होगी तो उसको फाइव मार्क्स मिलेंगे, तो उसमें इनको नहीं मिले हैं। इसी तरह अगर कोई casual worker engage for five year or more, पाँच नंबर उसके भी थे तो वो भी नहीं मिले इनको। उसके बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं candidate home district, home district के कारण जो टेन मार्क्स यहाँ पे इनको एक्स्ट्रा जो मिले हैं वो होम डिस्ट्रिक्ट के कारण मिले हैं। उसके बाद अगर हम इनका फाइनल स्कोर देखें, फाइनल स्कोर आउट ऑफ हंड्रेड, तो इनका जो फाइनल स्कोर है 80.63 इनका जो फाइनल स्कोर है, और उसके आगे क्वालिफाइड जहाँ पे लिखा हुआ है। अब जहाँ पे आप जितने भी अब स्कोर देखोगे सबके आगे क्वालिफाइड लिखा होगा। फिर आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी सिलेक्शन इसमें हुई है या नहीं हुई है? सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि डिस्ट्रिक्ट कैडर जम्मू की कितनी पोस्ट है, इसी तरह यूटी लेवल की कितनी पोस्ट हैं, जम्मू डिवीज़न लेवल की कितनी पोस्ट हैं। जिस हिसाब से पोस्ट होंगी तो पोस्ट जितनी होंगी उसके हिसाब से सीक्वेंस में ही जो नंबर आए हैं, आप जहाँ पे देख सकते हैं जैसे सीरियल नंबर टू है,
जितने भी नाम जहाँ पे आए हुए हैं सीरियल वाइज वो सीक्वेंस में ही है, अकॉर्डिंग टू मेरिट ही है। तो जहाँ पे आप देख सकते हैं नेम, उसके बाद पेरेंटेज, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद domicile district, domicile division, open merit जो कैटेगरी है, उसके बाद पर्सन विद डिसेबिलिटी नो, इसी तरह एक्स सर्विसमैन नो। उसके बाद इनकी जो रिटन एग्जामिनेशन में इनका जो स्कोर रहा है वो 86
पूरे मार्क्स आए हैं। उसके बाद जब इनको कन्वर्ट किया गया उनके स्कोर को, उसके बाद 64.50 रहे। उसके बाद जहाँ पे इनको इनके घर में जो कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉई जो उसके नहीं होने के कारण इनको पाँच नंबर मिलने थे, लेकिन इनके घर में गवर्नमेंट एम्प्लॉई था तो इनको पाँच नंबर जहाँ पे नहीं मिले हैं। इसी तरह से जीरो जीरो, लेकिन कैंडिडेट को सिर्फ टेन मार्क्स, जो ट्वेंटी फाइव में से सिर्फ टेन मार्क्स मिले हैं जो कि होम डिस्ट्रिक्ट के मिले हैं, और ओवरऑल इनका जो स्कोर रहा है वो सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव जीरो रहा है और आगे क्वालिफाइड जहाँ पे लिखा हुआ है। इसी तरह से हम कोई एक और एंट्री जहाँ पे देख लेंगे, जहाँ पे आप देख सकते हैं हम कोई जहाँ पे एक एंट्री देखेंगे। आप सीरियल नंबर फाइव की बात करते हैं तो जहाँ पे आप देख सकते हैं सीरियल नंबर फाइव की अगर हम बात करें, कैंडिडेट का रोल नंबर, नेम, पेरेंटेज, फिर डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। अब जहाँ पे आप देखिए डोमिसाइल जो डिस्ट्रिक्ट थी, इनकी जो डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट थी कठुआ थी, डोमिसाइल डिवीज़न जम्मू था। अब इनकी जो कैटेगरी है वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है। उसके बाद पर्सन विद डिसेबिलिटी नो। उसके बाद जहाँ पे आप देखते जाइए जो इनका रिटर्न में जो स्कोर रहा है वो 87.5 बन रहा है, रिटर्न स्कोर इनका 87.1 रहा है और कन्वर्ट करने के बाद इनका जो स्कोर रहा वो 65.63 रहा। उसके बाद इनको जो एक्स्ट्रा फाइव मार्क्स मिले हुए हैं जहाँ पे आप देख सकते हैं। इस तरह से इनका जो ओवरऑल जो फाइनल पर आप देख सकते हैं जो इनका फाइनल स्कोर रहा वो 70.63 रहा और आगे आप जहाँ पे देख सकते हैं क्वालिफाइड।
जहाँ स्कोर रहा।
इसी तरह से आप अपना जहाँ पे रिजल्ट देख सकते हैं, फाइनल आपका जितना भी जो स्कोर गया है वो आप जहाँ से आप अपना चेक कर सकते हैं। इसी तरह से अगर हम नेक्स्ट लिस्ट की बात करें देख सकते हैं हमने जो नेक्स्ट डिवीज़न कैडर जम्मू की जो लिस्ट है उसे जहाँ पे ओपन कर लिया है।
इसी तरह से आप तो जहाँ।
तो जहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले tentative merit result of class fourth post, तो जो कि 27, 28 और फर्स्ट मार्च को हुआ था 2021 को। जहाँ पे भी आप देख सकते हैं जहाँ पे थोड़े से जो एडिशनल जो आपको वेटेज थी वहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे थी वहाँ पे 25 जो मार्क्स थे वो जहाँ पे कैंडिडेट को दिए जा रहे थे, लेकिन जहाँ पे जो वेटेज होगी वो 20 मार्क्स की होगी। तो जहाँ पे भी आप देख सकते हैं सबसे पहले जो कैंडिडेट का क्या होगा, रोल नंबर होगा, सीरियल नंबर, तो सीरियल नंबर के बाद आपका रोल नंबर होगा। तो जैसे आप देख सकते हैं आपका रोल नंबर, फिर नेम, पेरेंटेज, फिर डेट ऑफ बर्थ, फिर जहाँ पे डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट, आपकी डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट कठुआ है, अब डोमिसाइल डिवीजन जम्मू है, कैटेगरी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, इसी तरह पर्सन विद डिसेबिलिटी तो नो है, इसी तरह जो एक्स सर्विसमैन वो भी यहाँ पे नो है। रिटन टेस्ट में जो आपके जहाँ पे मार्क्स आए हैं 87.51 आए हैं, कन्वर्ट किए जब उस स्कोर को एज पर वेटेज तो 70.01 रहा। यहाँ पे आप देख सकते हैं घर में कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं था तो 5 मार्क्स इनको मिले हैं। इसी तरह से बाकी जहाँ पे नहीं मिले हैं इनको। उसके बाद कैंडिडेट होम डिवीज़न, अब जो होम डिवीज़न के जो मार्क्स हैं वो 5 हैं, होम डिस्ट्रिक्ट के 10 हैं और होम डिवीज़न के कितने हैं, 5 मार्क्स हैं। और जो फाइनल स्कोर इनका जो रहा वो 80.01 रहा और आगे आप जहाँ पे देख सकते हैं क्वालिफाइड। इसी तरह से आप अपना रिजल्ट भी चेक कर सकते हैं। अगर हम नेक्स्ट की बात करें, सीरियल नंबर 2 आपका रोल नंबर, फिर पेरेंटेज, डेट ऑफ बर्थ, जहाँ पे डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट उधमपुर और डिवीज़न आपका क्या रहा जम्मू।
अब जहाँ पे कैटेगरी ओपन मेरिट, तो रिटर्न में आपके जो आपका स्कोर रहा 87.51 और जो जब आप उसको कन्वर्ट किया तो 70.01, तो एक्स्ट्रा 5 मार्क्स यहाँ पे मिले हुए हैं। इसी तरह से 5 मार्क्स यहाँ पे मिले हुए हैं। और जो फर्स्ट पोजीशन और सेकंड पोजीशन के जो जहाँ पे मार्क्स आए हैं 80.01, तो दोनों के दोनों सेम है। इसी तरह जो थर्ड पोजीशन पे आए हैं उनके भी मार्क्स यहाँ पे ओवरऑल जो फाइनल स्कोर रहा है वो भी 80.01 रहे हैं। इस तरह से आप सारी जितनी भी डिटेल है वो आप लिस्ट डाउनलोड करके अपने रोल नंबर को सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। बस आपने इस चीज़ को चेक करना है कि डिवीज़न वाइज, डिस्ट्रिक्ट वाइज जैसे आपने अप्लाई किया है वहाँ पे जो टोटल पोस्ट थी 8500 समथिंग जो पोस्टें थी उनको बाइफिकेट करने के बाद जहाँ पे आपकी प्रेफरेंस है, जहाँ पे आपका नाम आया है, क्या आप टोटल जो पोस्ट हैं उन पोस्ट के बीच में जैसे आप सीरियल वाइज देखेंगे तो क्या आपका सीरियल उनमें एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है। तो शायद इसके ऊपर JKSSB बड़ी जल्दी क्लैरिफिकेशन लेके आए। जैसे ही इसके ऊपर और क्लैरिफिकेशन आएगी मैं एक वीडियो लेके आऊँगा, आपको पूरा इसके ऊपर जितनी भी डिटेल होगी वो आपको समझाने की कोशिश करूँगा। आई होप मेरे द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी वैल्यूएबल रही होगी। इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले समय में जितने भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हों उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं जल्दी एक नए वीडियो में।